इन्डिया आपको यह देखिए और इनकी जो रेंज है वो लगबग 38 किलो मीटर तक होती है 37.5 अब 38 किलो मीटर और यह अचूप निशाना लगाते हैं और लेटनिल प्रियंका सेवरा को आप सलामी देते हुए और राश्पती मुर्मू को सलामी सिकार करते हुए आप इस वक्त देख रहे हैं पिनाका की तरफ से और यह पूरी तरह से ऑटोमाटेड है उफेंसिव वेपन सिस्टम इसका इतना अताकतवर है कि 12 रॉकेट 38 किलो मीटर तक निशाना साथ सकते हैं और अब देखें हत्यार का पता लगाने वाली रेडार प्रणाली स्वाती नित्रित्व कर रही हैं आर्टिलरी रेजिमेंट की लेटिनेंट दीवती राणा आदरश वाक्य सर्वत्र इज्जत और इकबाल हर जगह सम्मान और प्रतिश ठार और दोनों का एक ही आदरश वाक्य है पिनाका का भी और यह जो आप वेपन लोकेटिंग रादा सिस्टम भाई अब आपको अगर टागेट करना है तो वेपन लोकेट भी तो करना होगा न तो वही काम यह गाड़ी इस वक्त आपको दिखाई दे रही है जो करती है स्वाथी नाम है और अब सरवत्र मोबाइल ब्रिजिंग सिस्टम इस वक्त आपको दिखाई दे रहा है यह सारे नाम आपको समझने में आसानी हो जाएगी यह सारे मेड इन इंडिया है आदरश वाक्या है ओन पदे ओनकू निगरल यह यह न पदे नौ आपके लिए है इसका कोई मुकाबला नहीं है और इसका नेत्रत्व कर रहे हैं नौ रैपिड इंजीनियर रेजिवेंट के कैप्टेन सुमन सिंग सरवत्र मोबाइल ब्रिजिंग सिस्टम को इस वक्त आप देख रहे हैं करतव व्यपत पर ये नारी शक्ती के साथ हिंदुस्तान की ताकत का प्रदर्शन इस वक्त हो रहा है नौ आपके लिए इसका कोई मुकाबला नहीं आजकल हम देखते हैं कि ड्रोन काफी इस्तिमाल होते हैं तो जरूरी है कि उनको भी हम जैम कर सकें तो ये जैमर है बिल्कुल ये ड्रोन जैमर सिस्टम इसका नित्रित्व क्या है इलेक्ट्रोनिक वाफएर बटालियन की लेफ्टिनेंट करनल अंकिता चौहान कर अब तक तीनो नारी शक्ति हम देख चुके हैं जैम कर सकता है आप जानते हैं कि दुश्मन मुलकों से आजकर सबसे ज्यादा इस्तमाल ड्रोन का ही हो रहा है और उनी को काभू में करने के लिए स्वधेश में बनाया गया ड्रोन जामर सिस्टम, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सब सिस्टम, लक्ष पर अक्सर निगा रखता है, पहचानता है, ड्रोन का पता लगाता है, निगरानी के अलावा, डीजे सिस्टम, ड्रोन, यूए एस नियंतरन, अब लिंक सिग्नल के डायरेक्श उन्नत रेडियो फ्रिक्वेंसी निगरानी प्रणारी, तीन इलेक्ट्रोनिक वाफएर बटालियन की कैप्टिन आकांग्शा गोम्स के लेत्रित हो, एक और नारी शक्ति गिनते जाएगा, हमने तो पहले ही कहा था कि आज 80% कर्थ विदियों में नारी शक्ति का प्रभावी ढंग से इकठा करने के लिए नवीन तम पीड़ी के हार्डवेर और सौफ्ट वियर आधारिच रिसीवर सिस्टम शामिल देखे प्रदानम्टरी जी बताते हुए मैनुल मैकरॉण साब को कि किस तरह से क्या क्या चीज जा रही है मल्टी फंक्शन रेडार आपके सामने आकाशे शत्रुन जाही अच्छा आप सूरज बाहर निकल चुका है जी अब तो उम्मीद लग रही है इसका मतलब जो फ्लाइ पास्ट होगा उसका नजारा हम अच्छे से देख पाएंगे इसी उम्मीद के साथ हाले कि बीच में हम नहीं देख पाएंगे जो दो रफैल और एक यह नहीं आपाएंगे क्योंकि तब विजिबिलेटी इतनी अच्छी नहीं थी और बड़ी सुगमता से जो है मार्च पा शुरू भी हो गया अप्रेश्टनी शुरू भी हो गई झालकर्पनी शुरू थाएंगे और झालकर्टनी शुरू भी हो गई झाल झाल